Welcome back to my channel. आज बच्चे के टिफ़िन के लिए मैं बना रही हूँ PANEER PARATHA। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया थोड़ा सा मैदा। मैदा में थोड़ा सा गर्म पानी डाल के उसको चम्मच के सहारे पहले थोड़ा सा मिला लेती हूँ। जब तक ये थोड़ा सा ठंडा हो जाता है, मतलब हाथ देने के लायक अगर थोड़ा सा हो जाता है, तभी मैं इसको हाथ से मसल मसल के एक अच्छा सा सेमी सॉफ्ट डो बना लेती हूँ। मतलब डो ऐसा होना चाहिए जैसे पराठे का डो बनता है ना, उसी तरह से डो बनेगा, ना हार्ड बनेगा ना ज़्यादा ही सॉफ्ट बनेगा। सेमी सॉफ्ट मैं इसे एक अच्छा सा डो बना लेती हूँ। तो चलिए देखिए मेरा डो ऑलमोस्ट बन चुका है। तो इसी डो से अभी हम थोड़ा सा मतलब दो पेड़ा तोड़ लेते हैं, ठीक है। अब इस पराठे का जो फिलिंग बनेगा, मतलब पनीर का जो फिलिंग होगा, उसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर फुल फैट मिल्क और इसी में मैं गरम करने देती हूँ और उसी में डाल देती हूँ थोड़ा सा विनेगर। विनेगर आप एक कटोरी में डाल के, मतलब दो चम्मच विनेगर हो तो दो चम्मच पानी मिला के वैसे भी कर सकते हैं। मैंने डायरेक्ट इसे बना लिया। देखिए मेरा पनीर कट चुका है, मतलब दूध फट चुका है, तो पनीर निकल के आ चुका है। तो इसको निकाल लेते हैं। इसको निकाल के पानी से थोड़ा सा धो के साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि मैंने सिरका डाल के इसको दूध को फाड़ा है, तो इसमें अगर खटास होगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो मैं पहले पनीर को निकाल लेती हूँ, फिर इसको पानी से थोड़ा सा धो लूँगी। देखिए मैंने पनीर को धो लिया है। अभी उसी कटोरी में जिसमें मैं रोटी मतलब आटा लगा रही थी पराठे के लिए, उसी में इसको थोड़ा सा मसाला मिला लेते हैं। थोड़ा सा नमक डाला मैंने, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाला मैंने और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसमें ज़्यादा कुछ देने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। तब मैंने अभी देखिए पनीर का मिक्सचर जो है वो मैंने बना लिया है। अभी मैं रोटी मतलब जो मैं आटा लगवाई थी उसी आटे से अब बड़ा सा एक मैं पेड़ा तोड़ ली हूँ। अब इसको रोटी की तरह फैला लेते हैं। अब बीच में ये जो पनीर का जो फिलिंग बना था वो बीच में रख देते हैं। अब इसको, अब देखिए पनीर का फिलिंग ये अपने ऊपर डिपेंड करता है आपको कितना फिलिंग डालना है। अभी मैं इसको साइड से कटोरी जैसा बना लूँगी ताकि ये अंदर इसको पनीर के फिलिंग को लॉक कर सकूँ। देखिए मैंने अच्छी तरह से इसको बंद कर दिया है। अभी इसको धीरे-धीरे थोड़ा सा आटा या मैदा का डस्टिंग करके धीरे-धीरे बेल लेंगे। हाँ, बेलिएगा सावधानी से, नहीं तो ये जो पनीर का फिलिंग है ना वो निकलने का चांसेस रहता है। तो मैंने देखिए इसको धीरे-धीरे से बेल लिया है। अभी जितना फैलाना है उतना फैला लीजिए। और हाँ, ये बहुत पतला नहीं बनेगा, थोड़ा सा मोटा ही बनेगा और इसको आराम से फैलाइएगा। तो रोटी हम लोग का बन चुका है। तभी तवा गरम कर देते हैं और इसमें डाल देते हैं ये रोटी। दोनों तरफ से एकदम हल्का हल्का करके सेक लेंगे पहले, जैसे पराठा सेकते हैं वैसे हल्का हल्का करके सेक लेंगे। देखिए कितना अच्छा गुब्बारे की तरह फूल चुका है दोनों साइड से। अभी ऊपर से चाहे आप घी से, तेल से या बटर से, किसी से भी आप इसको पराठे जैसा सेक सकते हैं।
तो मैंने इसको किसी चीज़ से अभी तक सेका नहीं है, मैंने इस तो मैंने किस फ्राई नहीं किया, मैंने सिंपल रोटी जैसा इसे बना लिया। अभी तवा में थोड़ा सा तेल देते हैं और उसमें एक अंडा फेंट के दे देते हैं और जैसे एक रोल बनाते हैं ना, इसी रोटी को उसी अंडे के ऊपर दे देंगे और दोनों तरफ़ से अच्छी तरह से इसे सेंक लेंगे। आप चाहे तो ये वाला ऑप्शनल पार्ट है, आप चाहे तो कर सकते हैं, चाहे तो ना भी कर सकते हैं। सिंपल घी से भी, ऑयल से या बटर से फ्राई कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से करेंगे ना तो और ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। अभी ऊपर से मैंने कर दिया ग्रेटेड चीज़। चीज़ जैसे होता है ना, मोज़रेला चीज़ मोज़रेला चीज़ ऊपर से मैंने ग्रेट करके दे दिया है। इससे क्या है ना, इसका टेस्ट और भी ज़्यादा, बच्चे तो पता है कोई भी चीज़ चीज़ से बना देते तो बता क्या बताए, कोई भी चीज़ अच्छा लगने लगता है बच्चों को। तो इसी तरह से ऐसे अगर चीज़ से बना के देंगे ना, बच्चे बड़े चाव से खाएँगे टिफ़िन में। तभी मैं इसे पीस कर देती हूँ चारों तरफ़ से। पीस करने से क्या होगा, खाने में सुविधा होगा, बच्चे आराम से रोटी को टुकड़ों में तोड़ के खा पाएँगे। तो ये था आज का egg cheese with paneer bread. तो ये वाला रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा करके शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और नए friends please like and subscribe ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी बना आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नया और सिंपल सा रेसिपी लेके, ताकि आप भी अपने घर में इसी तरह से बना के इसे एंजॉय कर सकें। तो चलिए, मेरा तो रोटी का कटिंग हो चुका है और देखिए इसका अंदर का मतलब अंदर पनीर कितना अच्छा चारों तरफ़ से फैला हुआ है, हर एक स्लाइस में ऐसा दिखता है। तो आज के लिए इतना है, till then bye bye and take care.